Welcome all of you, आप सभी का स्वागत है आपके इस YouTube channel A D Singh physics के अंदर। हमने लास्ट लेक्चर्स के अंदर जो Four Terminal Network को स्टार्ट किया था, फर्स्ट पार्ट के अंदर हमने तीन पार्ट पढ़ने हैं, जेड प्राचल, वाई प्राचल और एच प्राचल। जेड प्राचल को हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज अपन पढ़ेंगे वाई प्राचल, वाई पैरामीटर्स, लघु पतित प्रवेश्यता प्राचल, और इसे क्या कहते हैं, short, short admittance impedance. Okay, तो हम इसे इंग्लिश के अंदर इसके हम शॉर्ट नाम देते हैं, शॉर्ट एडमिटेड इंपिडेंस। ओके, तो देखिए प्लीज किस तरीके से वाई प्राचल हमारे पास होता है। अब वाई प्राचल के अंदर, वाई पैरामीटर्स के अंदर हमने किस तरीके से वेरिएशन लेने हैं। अब देखिए, अब हमने जेड प्राचल के अंदर, जेड पैरामीटर्स के अंदर I one व आई टू हमारे पास क्या था, इन इंडिपेंडेंट करंट थे। ओके, I one व आई टू क्या थे, इंडिपेंडेंट करंट थे। अब यहां पर क्या है, अब यहां पर उल्टा है। अब जब वाई प्राचल, प्राचल की बात करेंगे, प्रा-, वाई प्राचल के अंदर क्या होता है, शॉर्ट होता है, यानी यहाँ सर्किट जो होता है वो लघुपतित शॉर्ट होता है। तो यहाँ पर हमें वोल्टेज we one we to क्या करना है, स्वतंत्र चर के रूप में लेना, यानी हमें इंडिपेंडेंस लेना है। ओके, और I one व आई टू क्या है, यहाँ पर धाराएं हैं। ओके, I one व आई टू क्या है, धाराएं हैं। जब ये कंप्लीट होगा तो सर्किट डायग्राम बना के दिखाऊंगा किस तरीके से बनता है। अब इसके फंक्शन किस तरीके से बनेंगे, देखिए सेम प्रोसीजर करना है जैसे हमने लास्ट लेक्चर के अंदर किया। फंक्शन किस तरीके से बनेगा, अब फंक्शन बनाना है किस पर, अब फंक्शन बनेगा I one पर, और हमारे पास जो इंडिपेंडेंट है we one we to, और सेम कैसा होगा आई टू, और यहाँ आई टू क्या आएगा, we one we to हमारे पास क्या है, स्वतंत्र है। ओके, अब देखिए, अब यदि हमने फंक्शन बनाया है अवकलन करने पर, ओके, दोनों साइड में सेम प्रोसीजर है अवकलन करने पर, तो हमने यहां पर प्रूफ क्या करना है, हमने चार पैरामीटर निकालने हैं, Y one one, Y one two और वाई वन थ्री और वाई, अ, वाई टू वन और वाई टू टू। ओके, तो डिफरेंशियल करेंगे, क्या आएगा, डी आई वन, तो यहाँ D I one upon D V one, यहाँ डी वी वन, और यहाँ D I two upon D V one, और यहाँ क्या आ जाएगा, डी वी टू। ओके, तो इस तरीके से हमारे पास क्या आएगी, इक्वेशंस आएंगी। इस तरीके से हमारे पास क्या आएंगी, इक्वेशंस प्राप्त होंगी। फिर इधर करेंगे D I two, D I two upon, यहाँ I one चल रहा है हमारा, I one ही है तो I one लिखेंगे, D I two upon D V one, तो यहाँ क्या आ जाएगा, D V one plus D I two upon D V two, और यहाँ आ जाएगा डी वी टू। ओके, कुछ भी नहीं किया, सिर्फ हमने फंक्शन जनरेट किया है, फंक्शन के बाद डिफरेंशियल किया है। ओके, अब क्या करेंगे, अब हम देख रहे हैं कि I one I to व we one we to क्या है, रेखीय फंक्शन है, रेखीय फलन है। तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं I one हम किस तरीके से लिख सकते हैं इसको, I one. अब देखिए, अब जो ये हमारे पास है, जो इंपीडेंस है, यानी इनपुट करंट और इनपुट वोल्टेज, इनपुट करंट और इनपुट वोल्टेज, इनपुट करंट और output voltage, output current input voltage, output current और आउटपुट वोल्टेज। ओके, तो यहां से क्या होगा, Y one one Y one two. Okay, और यहां पर क्या होगा मेरे पास, यहां पर वाई टू वन और वाई टू टू। किस तरीके से लिखेंगे यहां पर, देखिए input current upon input voltage, यदि इनपुट करंट और इनपुट वोल्टेज, और हम क्या कर रहे हैं शॉर्ट वाले के अंदर, तो क्या करेंगे यहां पर इनपुट, यहां पर इसको नाम क्या देंगे, इनपुट इंपीडेंस, और नाम हम आगे देंगे, आगे हम इसको कंप्लीट करेंगे D I one upon D one, और यहाँ D I I one upon क्या आ जाएगा, डी वी टू। ओके, और यहाँ D I two upon D V one, और यहाँ D I two upon D V two. Okay, तो ये पुट करते ही मेरे पास क्या आएगा यहाँ पर, D I one Y one one D V one plus Y one two D V two is equal to, यहाँ पर क्या आ जाएगा डी आई टू, यहाँ Y two one D V one और Y two two D V two. Okay, तो ये मेरे पास क्या बनी, इक्वेशन बनी। अब ये लीनियर है तो लीनियर है तो लीनियर के लिए क्या होगा, यहाँ पर हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, I one is equal to Y one one V one plus Y one two V two, और नेक्स्ट वाली क्या से होगी, I two is equal to Y Y two one V one plus Y two two V two. Okay, तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। ओके, कुछ भी नहीं किया, जस्ट हमने सिर्फ फंक्शन बनाया, फंक्शन के बाद डेरिवेटिव और डेरिवेटिव के बाद समीकरण लिखी। और हम इसको हल करने का तरीका क्या बताया था मैंने कि मैट्रिक्स के रूप में लिखते हैं। किसके रूप में, मैट्रिक्स के रूप में। तो मैट्रिक्स क्या आएगी मेरे पास, I one I two. Okay, तो यहाँ I one I to और यहाँ पर Y one one Y one two और Y two one Y two two. अब देखिए कईयों के जो माइंड में क्वेश्चन होगा, डाउट क्लियर करता हूं आपको। अब कहेंगे sir Y one one Y one two Y two one Y two two अपनी मर्जी से लिए नहीं, मैट्रिक्स की शर्त होती है कि पहले रो का पहला एलिमेंट और पहली रो का दूसरा एलिमेंट, पहली रो का दूसरा एलिमेंट, पहली रो का दूसरा एलिमेंट, हम मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग चलेंगे यहाँ पर। ओके, तो हम यहां से क्या कर सकते हैं, इसकी वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, अब हम बात करें, किसकी बात करनी है हमें, हमें तो मान चाहिए कहां पर, देखिए व्हेन जहां वाई वन वन, अब यहां पर एक नया नाम देते हैं डी आई, यहां पर क्या था वाई वन वन की value D I one upon D V one, D I one upon D V one, और यहाँ वाई वन टू की बात करूं तो यहाँ पर एक नया नाम देंगे अपन D I one upon D V two. Okay, अब फिर बात करें D Y Y D Y two one, तो क्या था यहाँ पर D I two upon D V one, और यहाँ वाई टू टू क्या आएगा D I two upon D V two. Okay, अब देखिए वहां पर हमने I one I to को जीरो किया था और यहां हम क्या करेंगे, यदि V1 यहां पर V1 के रिस्पेक्ट है तो V V2 क्या आएगा, जीरो, V2 के रिस्पेक्ट तो V1 zero, और यहां V2 V1 के रिस्पेक्ट है तो V2 zero, और यहां V1 zero. Okay, अब देखिए हमने वहां पर क्या नाम दिया था, Z I, I का मतलब इनपुट करंट, इनपुट इंपिडेंस, तो यहां पर लिखेंगे input impedance, okay, input impedance. और यहां क्या था मेरे पास, रिवर्स, क्या था, रिवर्स, रिवर्स किसका था, okay, reverse administrated impedance, reverse impedance, reverse impedance, okay. और यहां पर क्या था मेरे पास, आउटपुट थी, आउटपुट इंपिडेंस, ओके। और यहां मेरे पास क्या था, फॉरवर्ड इंपिडेंस, ओके। तो ये चार नाम हमने दिए थे, आगे वाले हम नाम देंगे। आगे वाले नाम कैसे आएगा, अब यहां इसको क्या कहते थे, वाई आई, आई का मतलब इनपुट, और यहां इसको क्या कहते थे, why are, are का मतलब रिवर्स, और यहां वाई ओ, ओ का मतलब आउटपुट, और ये वाई क्या था, एफ, एफ का मतलब फॉरवर्ड। इनके नाम से ही उठाया है मैंने, कोई नया नाम नहीं लिखा मैंने यहां पर, ओके। तो ये हम किसका कर रहे हैं, शॉर्ट एडमिटेंस का, तो शॉर्ट एडमिटेंस, और यहां शॉर्ट सर्किट के लिए, यानी यहां शॉर्ट, शॉर्ट सर्किट लिखेंगे, शॉर्ट सर्किट, ओके। तो यहां क्या आ जाएगा, शॉर्ट सर्किट, ओके। तो ये मेरे पास चार वैल्यूज आई, Y one one, Y one two, Y two one, Y two two, okay. तो चारों के मान हमने कैलकुलेट किए। कहां पर यदि आपसे वाई वन वन पूछ ले तो क्या होगा, Y one one, Y I D I upon D V one, यानी input current upon input voltage, और यहां we to का मान कितना होगा, जीरो होगा, यानी ओपन सर्किट यानी शॉर्ट सर्किट इनपुट इंपिडेंस पूछे आपसे, क्या पूछे, खुला यानी बंद परिपथ यानी लघु पथ, लघु पथित परिपथ प्रतिबाधा, निवेशी प्रतिबाधा। तो हिंदी में आप देख लीजिए आप, लघु पथित प्रवेश्यता निर्गत प्रतिबाधा, ओके। तो ये हिंदी वाले आप नोट कर लीजिए, कहीं, अ, स्टूडेंट को प्रॉब्लम है। लघु पतित, लघु पतित अग्र, अग्र लघु पथित परि अग्र क्या आएगा, प्रतिबाधा, ओके। तो इसी तरीके से, अ, आउटपुट है, आउटपुट का मतलब निर्गत, ओके, अ, और निर्गत निवेशी, यहाँ निवेशी आएगा, सॉरी निवेशी आएगा क्योंकि इनपुट है निवेशी, और यहाँ निर्गत आएगा, निवेशी निर्गत प्रतिबाधा, यहाँ लिखते हैं लघु पतित, और फोर्थ वाला क्या आएगा, फॉरवर्ड है, फॉरवर्ड वाला ओके, तो यहाँ हमारा वाई प्राचल को हमने कंप्लीट किया है, वाई प्राचल को हमने कंप्लीट किया है। ओके, तो ये हमारा वाई प्राचल कंप्लीट हुआ। अब हम इसके सर्किट डायग्राम को बनाएंगे। सर्किट किस तरीके से बनेगा, हमने यहाँ कैलकुलेशन की है। सर्किट देखिए आप, सर्किट किस तरीके से बनाएंगे। मैं यहाँ पर सर्किट ड्रॉ कर रहा हूँ। कई बार आपको सर्किट बनाना भी आना चाहिए, सर्किट किस तरीके से बनता है, सर्किट को हम किस तरीके से बनाते हैं। देखिए आप, अब ये होगा वाई वन वन, ये वाई टू वन, ये वाई टू टू और ये वाई टू वन, ये होगा हमारा वन टू। ओके, तो ये मेरे पास आगे वैल्यू, ये वन वन वाले सिरे हैं और ये I one चल रहा है यहाँ पर और ये आई टू चल रहा है। तो इस तरीके से मेरा क्या होगा, सर्किट बनेगा। इस तरीके से सर्किट मेरे पास तैयार होगा। ओके, इस तरीके से सर्किट, यहाँ आप लिख देना we one और यहाँ लिख देना आप we to, इनके बीच में टू टू। यदि आप सर्किट बनाना चाहो तो सर्किट इस तरीके से हमारा तैयार होगा। ओके, तो हमने यहाँ पर सर्किट को क्या किया, ड्रॉ किया है। ओके, तो ये हमारे थे दोनों सर्किटों के बीच की वैल्यू, दोनों सर्किटों के बीच की क्या आएगी वैल्यू। नेक्स्ट देखिए प्लीज, नेक्स्ट थर्ड वाला देखिए, एच प्राचल, H parameters. Okay, H parameter हमारे पास किस तरीके से प्राप्त होता है और हम यहां पर किस तरीके से फंक्शन बनाएंगे। देखिए एच पैरामीटर्स, जेड पैरामीटर के अंदर हमने क्या किया था, हमने I one I to को क्या माना था, इंडिपेंडेंट वेरिएबल माने थे, स्वतंत्र चर माने थे। ओके, एच पैरामीटर्स, एच प्राचल। ओके, तो यहां पर एच पैरामीटर्स की बात कर रहा हूं, लघुपति इसको कहते हैं संकर प्राचल। ओके, तो यहां ये मेरे पास होगा संकर प्राचल। ओके, तो ये मेरे पास हो गया संकर प्राचल। अब देखिए, अब एच पैरामीटर्स के अंदर हम किस तरीके का वेरिएबल मानेंगे। वेरिएबल निवेशी, निवेशी वोल्टेज I one व निवेशी धारा, सॉरी, निवेशी धारा I one व निर्गत वोल्टेज we to को स्वतंत्र चर मानकर, स्वतंत्र चर मान लिया जाए। ओके, अब यहां पहले जेड पैरामीटर्स के अंदर I one I to माने थे और हमारे पास वाई पैरामीटर के अंदर हमने we one we to माने थे। अब हम मिक्स करेंगे, एक I one वाला लिया और दूसरा वी वाला, यानी हम यहां पर मेरे पास I one I two V one V two होता था। अब हमने पहले वाला और लास्ट वाला, यानी दोनों हमने क्या लेने हैं, इंडिपेंडेंट चर लेने हैं। ओके, दोनों हमने इंडिपेंडेंट चर लेने हैं और we one voltage पर क्या निकालना हमने, फलन निकालना, यानी V one V one V two पर क्या निकालना हमने, फंक्शन निकालना है।
तो यहाँ पर फंक्शन किस तरीके से होगा, फलन किस तरीके से होगा। तो यहाँ पर देखिए I one और we to, ये तो हमने इंडिपेंडेंट मान लिए, I one और we to, I one और we to independent. अब इसको लिखने का तरीका यही है, इसको लिखने का तरीका देखिए आप। अब यहाँ पर हमने I one I to को, I one और we to को क्या माना, इंडिपेंडेंट, और हमारे पास बचा क्या, we one, और यहाँ बचा आई टू, और यहाँ पर बचा we one और यहाँ बचा आई टू। अब यहाँ पर क्या देख रहे हैं, यहाँ पर मिक्सअप है, यहाँ पर क्या है, मिक्सअप, मिक्स पोर्शन हो रहा है। ओके, तो यहाँ पर एक तरफ we one वाला कोफिशिएंट है, एक तरफ आई टू वाला, तो वहां हमने अलग-अलग पैरामीटर से, यहाँ हम मिक्स पर रिजल्ट आएंगे। तो यहाँ वही अवकलन करने पर क्या आएगा मेरे पास, डी we one और यहाँ D V one upon D I one, यहाँ डी आई वन, और यहाँ क्या आ जाएगा D V one D V two और यहाँ डी we to. Okay, तो इस तरीके से मेरे पास आएंगे रिलेशन। सेकंड देखिए आप, D I two, okay, D I two upon D I one plus, यहाँ पर D I one plus D I two upon D V two, यहाँ डी we to. Okay, तो यहाँ हम क्या देख रहे हैं, देखिए बड़े ध्यान से देखना आपने, इनपुट वोल्टेज के अपॉन के अंदर इनपुट करंट और इनपुट वोल्टेज के अंदर आउटपुट करंट, यानी वोल्टेज गेन की बात कर रहा है, यानी इनपुट वोल्टेज के अपॉन में आउटपुट करंट, आउटपुट वोल्टेज है। ओके, और यहां आउटपुट करंट के अंदर इनपुट वोल्टेज, और यहां पर क्या है मेरे पास, आउटपुट करंट के अपॉन के अंदर आउटपुट वोल्टेज। तो चार अलग-अलग पैरामीटर्स हैं, चार अलग-अलग पैरामीटर्स हैं। तो एच वन वन को क्या होगा, D V one upon D I one, H one two क्या होगा मेरे पास, H one two D V one upon D V two, और यहां पर क्या होगा, H two one D I two upon D I one, और यहाँ एच टू टू क्या होगा, D I two upon D V two. और आपको यदि चेक करना हो कि मैं गलत कर रहा हूं तो देखिए एच वन वन है तो वन का वन के साथ रिलेशन, एच वन टू है तो वन का टू के साथ, एच टू वन है तो यहाँ टू और यहाँ वन, एच टू टू है यहाँ टू टू। यदि आपको लग रहा है कि मैंने फंक्शन गलत बना दिया, फंक्शन को गलत लिख दिया, तो आपको चेक करने में आसानी रहेगी। आप यहां से चेक कीजिएगा कि मैं पैरामीटर जो लिख रहा हूं वो पैरामीटर सही है या गलत है। ओके, तो यहां पर देखते ही मेरे पास क्या होगा, डी वी वन तो H one one D I one plus H one two D V two. Okay, तो यहां क्या आ जाएगा, डी आई टू और यहां H two one D I one plus H two two D V two. तो ये मेरे पास क्या बना, एक फंक्शन बना, फंक्शन का आंसर बना। ओके, और यदि हम कहें कि V और I का जो व्यवहार है, जो V और I का जो व्यवहार है वो रेखीय है, तो हम यहां से क्या लिख सकते हैं, V one H one one I one plus H one two V two, और यहां पर सेकंड वाला I two H two one I one plus H two two V two.
ओके, तो यहाँ से हम इसकी इक्वेशन को ड्रॉ कर सकते हैं। ओके, यहाँ से इस इक्वेशन को ड्रॉ कर सकते हैं। और सेम पैटर्न, अब इसको हल करने का मैट्रिक्स का पैटर्न क्या होगा, देखिए मैट्रिक्स के अंदर आपने गलत नहीं करना है। अब यहाँ पर एक जगह V1 है और एक जगह I2 है। ओके, तो यहाँ मैट्रिक्स में गलत नहीं करना है, एक जगह क्या है V1 है और एक जगह I2 है। ओके, और बीच वाले प्राचल सेम ही है, H11, H12, H21 और H22। और यहाँ भी चेंजिंग है, देखिए एक जगह I1, एक जगह V2, एक जगह I1, एक जगह V2, यानी कहने का मतलब यहाँ I1 आएगा और यहाँ V2 आएगा। ओके, यहाँ I1 और यहाँ V2 आएगा। तो आपने यहाँ मिस्टेक नहीं करनी, मैं यहाँ स्टार लगा रहा हूँ, स्टार लगा रहा हूँ, यहाँ मिस्टेक होने की संभावना है। स्टूडेंट V1 V2 लिख देते हैं और I1 I2 लिख देते हैं और यहाँ से सारा क्रॉस हो जाता है आपका। ओके, तो आएंगे यहाँ H11। Okay, तो यहाँ H11 क्या है, देखिए D V one upon D I one, D V one upon D I one, और यहाँ H12 क्या आएगा, H one two D, D V one upon D two, okay, D V one upon D two, और यहाँ H21 क्या आएगा मेरे पास, H21 देखिए आप, D I two upon D one, D I two upon D one और okay D I two upon D I one, और यहाँ H22 क्या आएगा मेरे पास, D I two upon D V one, D I two upon D V one. Okay, तो हमने ये चार रिलेशन है, इनके चारों को कहेंगे क्या, इनका चारों का रिलेशन का नाम क्या होगा। देखिए अब यहां पर देखिए, अब input, input impedance, input impedance ये कौन सा होगा, ये होगा शॉर्ट सर्किट के लिए। किसके लिए, शॉर्ट सर्किट इनपुट इंपीडेंस, और इसे एच आई से कहेंगे। अब देखिए यही यदि I one क्या है, I one derivative के अंदर है तो we one क्या होगा यहां पर, जीरो। क्यों, यहां से देखिए आप, हमने यहां पर कांस्टेंट किसको माना था, I one और we to को। यदि मैं I one के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव कर रहा हूं तो we to क्या होगा, जीरो, और यदि मैं we to के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव कर रहा हूं तो I one क्या होगा, जीरो। ओके, तो यहां पर क्या आएगा, यहां पर I one zero और यहां we to zero और यहां I one zero. Okay, और इसे क्या कहेंगे, अब यहां देखिए, अब ये होगा ओपन सर्किट, ओपन सर्किट। अब इसका नाम किस तरीके से आएगा, D V one upon D two, open circuit reverse voltage gain. अब यहां पर वोल्टेज गेन हो रही है, क्या हो रही है, वोल्टेज गेन हो रही है। कहां, ये कौन सा फार, कौन सा बायस है, ये फॉरवर्ड, और ये फॉरवर्ड है, कौन सा बायस है, ये रिवर्स बायस, कौन सा रिवर्स बायस है। ओके, अब देखिए यहाँ वोल्टेज गेन हो रही है, हमने वोल्टेज गेन लिख दी। कौन सा सर्किट है, पहला वो शॉर्ट था, अब ये ओपन होगा। अब यहाँ कौन सा चल रहा है हमारे पास, रिवर्स वाला, तो हमने open circuit reverse voltage gain, और इसे वी ओ से लिखते हैं। थर्ड वाला क्या आएगा, अब थर्ड वाला शॉर्ट सर्किट, एक ओपन एक शॉर्ट।
Short circuit forward current gain. अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, करंट गेन हो रहा है। क्या हो रहा है? करंट गेन हो रहा है, या ऊपर वोल्टेज गेन था, ये करंट गेन। अब यहाँ पर क्या लिखेंगे? ओपन शॉर्ट सर्किट फॉरवर्ड। अब पहला रिवर्स था, अब क्या आएगा? फॉरवर्ड आएगा। क्या आएगा? फॉरवर्ड। लास्ट वाला ओपन सर्किट एडमिनिस्ट्रेड इंपिडेंस, और इसे हम कहते हैं वी, किसे कहेंगे? इसे वी ओ से, और ये मेरे पास वी यहां आर आएगा। ओके, we are, और ये मेरे पास आएगा open circuit, open circuit. Okay, V O से इसे रिप्रेजेंट करेंगे। ये यहां एच आर आएगा यहां, और ये एच ओ से। ओके, तो चारों के चारों नाम हमारे पास हैं। इसको क्या कहेंगे? शॉर्ट सर्किट इनपुट इंपिडेंस, यानी हमारे पास लघु पथित परिपथ निवेशी प्राचल। Okay, open circuit reverse voltage gain, voltage gain का मतलब वोल्टेज प्रतिबाधा, वोल्टेज हमारे पास क्या है? अग्रधारा प्रति जो लाभ है हमारे पास, वोल्टेज लाभ, वोल्टेज लाभ अग्रधारा वोल्टेज लाभ कहाँ? खुले परिपथ के अंदर। तो ये चारों के चारों हमने सिंबल प्रूफ किए हैं। ओके, तो मुश्किल नहीं है। हमें फोर्थ पैरामीटर के तीन टाइप्स कंप्लीट किए हैं, तीन पैरामीटर कंप्लीट किए हैं, जेड पैरामीटर, वाई पैरामीटर और एच पैरामीटर। तीनों को हमने सेम स्टेप के अंदर क्लियर किया है, सेम पोजीशन के अंदर क्लियर किया है। तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपके फ्रेंड सर्कल के अंदर इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। और आप यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, और यदि आप पुराने हैं तो, अ, नोटिफिकेशन वाले बेल आइकन बटन को क्लिक कर लें। ओके, तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप घर रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा।